नमस्कार दोस्तों, आज शुरू करते हैं कार्तिक मास महात्म्य के तीसरे दिन की कथा, अध्याय तीन में। क्रीम कृष्णाय नमः। यह पावन मंत्र भगवान श्री कृष्ण द्वारा बताया गया है। इसे भगवान श्री कृष्ण का मूल मंत्र भी कहा जाता है। इस मूल मंत्र का जाप अपना सुख चाहने वाले प्रत्येक मनुष्य को प्रातःकाल नित्य क्रिया व स्नान आदि के पश्चात 108 बार करना चाहिए। इसके जप से जीवन से जुड़ी तमाम बाधाएं दूर हो जाती हैं और घर परिवार में सुख, शांति और समृद्धि का वास होता है। वैसे तो कार्तिक मास में प्रातः स्नान, कार्तिक महात्म्य का श्रवण, भजन कीर्तन, दीपदान, तुलसी विवाह, यज्ञ और भंडारा आदि किए जाते हैं, परंतु कार्तिक महात्म्य में भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं बताया है कि कार्तिक मास में प्रत्येक व्यक्ति को चार काम अवश्य करने चाहिए। इन चार कामों को कार्तिक व्रत के चार मुख्य नियम भी कह सकते हैं। कार्तिक व्रत में ये चारों नियम पूरे करने जरूरी माने गए हैं। इन चारों नियमों का पालन करने पर ही कार्तिक व्रत पूरा हुआ माना जाता है। इन्हें हम कार्तिक व्रत के चार अवश्य करने योग्य कार्य या चार अंग भी कह सकते हैं, जो कि हैं पहला प्रातः स्नान, दूसरा तुलसी पूजन, तीसरा हरि का पूजन और हरि जागरण, और चौथा है दीपदान। इन चारों कार्यों का अक्षरथ पालन करने पर कार्तिक मास के व्रत का महाफल प्राप्त होता है, जिससे भगवान विष्णु अत्यंत प्रसन्न होते हैं। कार्तिक मास के अंत में व्रत का उद्यापन भी अवश्य करना चाहिए। चलिए अब शुरू करते हैं आज की अपनी कथा। सागर पुत्र शंखासुर द्वारा वेद मंत्रों का हरण। सत्यभामा बोली, हे भगवान, आप तीनों कालों को जानने वाले हैं। आप काल रूप स्वरूप हैं और सब काल के समान हैं। तब फिर आप कार्तिक मास को ही इतना श्रेष्ठ क्यों मानते हैं? हे देव, इसी प्रकार सब तिथियों में एकादशी और सब महीनों में कार्तिक का महीना ही आपको क्यों सबसे अधिक प्रिय है? इसका कारण बताइए। तब श्री कृष्ण भगवान बोले, हे कांते, तुमने बहुत अच्छा प्रश्न किया है। इस विषय में एकाग्रचित्त होकर राजा वेणु के पुत्र पृथु और महर्षि नारद जी का पूरा संवाद सुनो। इस संवाद को पहले महाराज पृथु ने नारद जी से पूछा था। तब नारद जी ने कार्तिक मास की महिमा का वर्णन किया था। नारद जी बोले, पहले समय में सागर का पुत्र शंखासुर नाम का एक राक्षस था। वह बड़ा बलवान, अत्याचारी और त्रिलोकी को मथ डालने वाला महापराक्रमी राक्षस था।
उसने अपने पराक्रम से स्वर्ग को जीतकर संपूर्ण देवताओं को स्वर्ग से निकाल दिया और इंद्र आदि देवता और संपूर्ण लोकपालों के अधिकार अपने हाथ में ले लिए। सभी देवता शंखासुर के भय के मारे अपने अपने स्त्री पुत्र आदि को साथ लेकर बहुत वर्ष पर्यंत सुमेरु पर्वत की गुफाओं में रहे। तब शंखासुर ने विचार किया कि मैंने देवताओं को जीत तो लिया है, परंतु वे अब भी बहुत बलवान मालूम होते हैं। हाँ, अब मैंने जान लिया है कि वे सब वेद मंत्रों से युक्त हैं, इसी से वे इतने बलवान हैं। अतः इनके वेद मंत्रों का हरण कर लिया जाए तो वे सब स्वयं ही बलहीन हो जाएंगे। ऐसा सोचकर शंखासुर सत्यलोक में गया। उसको आता देखकर भगवान विष्णु जी बीज मंत्र व वेदों को लेकर समुद्र में छिप गए। अब शंखासुर भी बीज मंत्रों और वेदों को सब जगह ढूंढता हुआ क्षीर सागर में पहुंच गया, जहां भगवान उस समय सोए हुए थे। उसके मन में चोरी की इच्छा थी। इस कारण जब वह वेदों को चुराने लगा तो बीजों सहित वेद मंत्र भी उसके भय के कारण इधर-उधर पानी में छिपने लगे। तब शंखासुर उन्हें खोजता हुआ समुद्र के अंदर विचरने लगा, परंतु उसे वेद मंत्र इकट्ठे नहीं मिले। उधर ब्रह्मा जी सब पूजन सामग्री लेकर सब देवताओं के साथ वैकुंठ लोक में भगवान विष्णु की शरण में गए। वहां भगवान को जगाने के निमित्त ब्रह्मा जी मधुर वाणी में गाने बजाने लगे और गंध, धूप, दीप आदि से बार-बार उनकी पूजा करने लगे। उनकी पूजा से संतुष्ट होकर भगवान ने नेत्र खोले। तब सब देवताओं ने सहस्त्र सूर्य के समान कांति वाले भगवान विष्णु के दर्शन किए। तत्पश्चात सब देवताओं ने भगवान विष्णु की पूजा की। फिर साष्टांग दंडवत करके पृथ्वी पर गिर पड़े। तब तो प्रसन्न होकर भगवान उनसे कहने लगे, हे देवगणों, मैं तुम्हारे पूजन, भजन और कीर्तन आदि कार्यों से बहुत प्रसन्न हुआ हूँ। आप लोगों की मनोकामना मैं अवश्य पूर्ण करूंगा, यही वर देता हूँ। और कहा, अश्विन शुक्ल पक्ष की एकादशी से लेकर देवउठनी एकादशी तक जो भी मनुष्य ब्रह्म मुहूर्त में प्रातःकाल तुम्हारी तरह मेरा भजन, कीर्तन और पूजन करेंगे, वह सब मुझे प्यारे होंगे और मुझे प्राप्त करेंगे। पाद्य, अर्घ्य, आचमनीय आदि जो सामग्री एवं पूजा का सामान तुम मेरे निमित्त लाए हो, वह अत्यंत गुणकारी होकर तुम्हारे लिए उत्तम फलदायक होंगे। तुम्हारे यहाँ आने की हमको सब बातें ज्ञात हैं। शंखासुर जिन वेदों को हर कर ले गया है, वे सब और शंखासुर अभी जल में ही स्थित है।
इसलिए मैं शंखासुर को मारकर वेदों को ले आऊंगा। अब से लेकर बीज मंत्र समेत सब वेद प्रतिवर्ष कार्तिक के महीने में सदा जल में ही निवास करेंगे। मैं आज से मत्स्य रूप धारण कर जल में रहूंगा। तुम लोग भी सब मुनियों को लेकर मेरे साथ आइए। इन दिनों में इस लोक में जो मनुष्य प्रातःकाल स्नान करेंगे वे निश्चय यज्ञांत स्नान के फल को प्राप्त होंगे। जो कार्तिक मास में पहर रात्रि पहले स्नान करते हैं वे निश्चय ही अक्षय फल को पाते हैं। वह अज्ञात में अमृत स्नान का फल प्राप्त करते हैं। अतः हे देवराजेंद्र, जो लोग कार्तिक मास में नियम पालन करते हैं उनको तुम मेरे लोक में पहुंचा दिया करो तथा उनकी सब आपत्तियों, विपत्तियों और विघ्नों से रक्षा करते रहा करो। हे वरुण, तुम उनको पुत्र पौत्र आदि देते रहो। हे धनपति कुबेर, तुम उनकी धनधान्य से वृद्धि करते रहना, क्योंकि कार्तिक का व्रत करने वाला जीवन से मुक्त हो जाता है और वह मेरा ही स्वरूप धारण कर लेता है। और हे अनंत देवताओं, जो जन्म से मरण तक इस उत्तम व्रत का नियम पालन करता है वह तुम्हारा भी पूजनीय है। तुम लोगों ने मुझे एकादशी के दिन जगाया है, इसलिए यह तिथि परम पवित्र है और सदैव मनाने योग्य है। यह तिथि मेरे लिए परम प्यारी है। हे देवगणों, विधि पूर्वक किए गए ये दोनों व्रत प्रत्येक प्राणी को मेरे ही समीप पहुंचा देते हैं। इनके समान न तो कोई तीर्थ है, न कोई दान है और न कोई व्रत है जो स्वर्ग दे सके। इति श्री कार्तिक मास महात्म तृतीय अध्याय संपूर्ण।